Hello everyone, welcome back to my channel. Hope you all are doing absolutely fine. आज हम बनाने वाले हैं अपने Chai ka zayka series की दूसरी रेसिपी, जिसमें हम बनाएंगे मसाला चाय। और इसी सेम वीडियो में हम बनाना सीखेंगे ये चाय का मसाला, जो हम घर पे आराम से बना के स्टोर करके रख सकते हैं। और साथ में मसाला चाय कैसे बनाते हैं ये भी मैं आपको इसी वीडियो में दिखाऊंगी। तो हमारा मसाला चाय का मसाला और साथ में चाय एकदम परफेक्ट टेक्सचर, परफेक्ट टेस्ट और परफेक्ट कलर वाली जो चाय बनती है, ये देखिए कितना खूबसूरत कलर है, वो आज हम बनाना सीखेंगे इसी सेम वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं। बट अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलते रहे मेरे आने वाले वीडियोस के। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले ये मैंने पैन लिया है, इसमें मैं लूँगी इलायची। मस्ट है, सबसे ज़्यादा इलायची ही जाएगी इस चाय के मसाले में। उसके बाद हम डेढ़ से दो इंच दालचीनी का टुकड़ा लेंगे। उसके बाद मैंने दो बड़ी काली वाली इलायची ली है, इसको, इसका हमें छिलका नहीं डालना है, बस इसको कूट लेंगे और फिर इसके बीज निकाल लेंगे। हमें सिर्फ इसके बीज लेने हैं, क्योंकि इसका जो छिलका होता है वो पिसता नहीं है बहुत आसानी से, तो हम सिर्फ इसके बीज निकालेंगे। ये देखिए, अब मैं ले लेती हूँ जायफल। जायफल से बहुत अच्छा फ्लेवर आता है चाय में और जायफल कफ वगैरह कोल्ड में काफ़ी हेल्प भी करती है। तो अगर आप गर्मियों में बना रहे हैं तो जायफल अवॉइड कर सकते हैं, लेकिन सर्दियों में चाय का मसाला बना रहे हैं तो जायफल बहुत अच्छी है। तो एक ये आधी जायफल थी जिसका भी मैंने आधा टुकड़ा लिया है, मतलब टोटल एक चौथाई जायफल मैंने लिया है। Nutmeg बोलते हैं, अगर आप कहीं डिपार्टमेंटल स्टोर पे जाते हैं आपको नहीं पता तो Nutmeg बोल के भी आप ले सकते हैं। उसको थोड़ा सा कूट के डाल दिया। उसके बाद पंद्रह से बीस लौंग, पंद्रह से बीस काली मिर्च और एक छोटा चम्मच मैंने लिया है सौंफ। सौंफ बहुत लोग डालते हैं लेकिन मुझे ज़्यादा फ्लेवर पसंद नहीं, इसलिए मैंने थोड़ी डाली, आप ज़्यादा डाल सकते हैं। उसके बाद थोड़े से तुलसी के बीज डालें और ये सौंठ का पाउडर। सौंठ अगर आपके पास साबुत है तो आप अभी इसके साथ भूनते टाइम, जैसे अब हम रोस्ट कर रहे हैं मसालों को, तभी डालेंगे। अगर आपका पाउडर है तो आप पाउडर को बाद में डालेंगे, क्योंकि जब आप मसालों के साथ रोस्ट करेंगे तो पाउडर जल जाएगा। अगर सौंठ साबुत है तो आप सौंठ अभी डाल दीजिए कूट के थोड़ी सी और मसालों के साथ रोस्ट कर लीजिए ताकि उसको पीसना आसान रहेगा। तो अभी मीडियम टू लो फ्लेम पे दो से तीन मिनट लगेगी और अच्छी सी खुशबू जब तक आने लग जाए तब तक हमें मसालों को रोस्ट करना है। तुलसी के बीज हम थोड़ा सा बाद में डालेंगे क्योंकि ये जल जाएंगे। और आप चाहें तो तुलसी के बीज की जगह जब आप चाय बनाते हैं तो तुलसी के पत्ते डाल सकते हैं। अगर आपके पास बीज अवेलेबल नहीं है तो स्किप कर दीजिए अभी के लिए। और दो से तीन मिनट जैसे ही हो जाएंगे, अब इसमें डाल देंगे अपना सौंठ का पाउडर। फ्लेम को ऑफ कर देंगे गैस को और हल्का सा इसको मिक्स कर देंगे। ये पाउडर इतने में ही, अ, जो है हमारा भुन जाएगा, हमें इसको बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है। पाउडर जो है आपके बेस पे जैसे ही लगेगा ना, जलने भी लग जाएगा, तो फ्लेम को बिल्कुल ऑफ करने के बाद ही आप डालिए। और ये मसाला देखिए हमारा रेडी है। अब बस इसको ग्राइंडर में डालना है या फिर आप, अ, जो कूटने वाला होता है उसमें भी डाल के कूट सकते हैं। थोड़ा है आपने कम बनाया है और अगर ज़्यादा है तो आप ग्राइंडर में डाल के पीस लीजिए। तो हमें दरदरा ही पीसना है क्योंकि obviously and at the end हमें चाय को छानना ही है, तो बिना छाने तो पियेंगे नहीं, तो कोई दिक्कत नहीं है अगर थोड़ा सा दरदरा है। मैं भी दरदरा ही रख रही हूँ, ये देखिए।
और फाइन पाउडर बनाना चाहते हैं तो वो भी आपकी चॉइस है। तो ये हमारा मसाला देखिए एकदम परफेक्ट मसाला रेडी है, आराम से आप स्टोर करके रख सकते हैं। और 15 से 20 चाय आराम से इसमें बन सकती है। अगर आपको ज़्यादा चाहिए तो 15 और थोड़ा सा कम आप यूज़ करते हैं तो। अभी मैं 2 कप बनाऊंगी तो इतनी मैंने जो ये स्पून में ली हुई है, इतनी जो हमारा मसाला है चाय का मसाला वो मैं यूज़ करूँगी और बाकी को हम एक डब्बे में डाल के रख देंगे। तो चलिए अब अपनी चाय बना लेते हैं। तो मैंने 2 कप के लिए 1 कप पानी लिया है और अब इस पानी को उबाल आने देंगे। उबाल जैसे ही पानी गर्म हो जाएगा हमारा, अब इसमें डाल देंगे चाय पत्ती। तो परफेक्ट कलर के लिए, अच्छा कलर देने के लिए मैं 2 टीस्पून डाल रही हूँ। अगर आपको कम पसंद है तो आप थोड़ी सी कम लाइट कलर वाली चाहते हैं तो वो डाल सकते हैं। 2 टीस्पून चीनी और 2 टीस्पून चाय पत्ती। और अब इसको 1 से 1.5 मिनट अच्छे से पानी को उबलने देंगे। ये देखिए जैसे ही पानी में अच्छा उबाल आ जाएगा और अच्छा कलर आ जाएगा, इसमें डाल देंगे दूध। इक्वल क्वांटिटी में दूध और पानी डाला हुआ है मैंने। और अब इसको उबलने देते हैं, 2 मिनट अच्छे से उबलने देंगे। जैसे ही उबाल आएगा उसके बाद फ्लेम को मीडियम टू लो कर दीजिए और 2 मिनट उबलने दीजिए। हाई फ्लेम पे मत उबालिएगा वरना चाय बिल्कुल सारी जल जाएगी अगर आप उसको हाई फ्लेम पे लगातार बॉईल करते रहेंगे तो। तो इसलिए मीडियम टू लो फ्लेम पे आराम से उसको 2 मिनट से 2.5 मिनट बस उतना उबालना है। और जैसे ये देखिए कितना अच्छा कलर आने लग गया, अच्छे से उबलने लग गई है। जब आपको लगे चाय रेडी है, अच्छे से कलर आ चुका है, उसके बाद इसमें अब हम मसाला डाल देंगे अपना। जितना मैंने स्पून में लिया था मैं आपको दिखाया था उतना मैं मसाला डालूंगी, बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, बहुत ज़्यादा गर्म होता है ये, सारे INGREDIENTS ऐसे ही होते हैं तो कलर भी बहुत ज़्यादा हो जाएगा और जो इसका टेस्ट है मसाले का वो भी बहुत ज़्यादा हो जाएगा और जो है ये गर्मी भी बहुत ज़्यादा करेगा, तो इसलिए थोड़ा सा मॉडरेट उसमें डालिए। और उसके बाद 1 मिनट उबाल लीजिए लो फ्लेम पे। और ये देखिए हमारी चाय बिल्कुल परफेक्टली रेडी है। चलिए अब इसको छान लेते हैं। और देखिए कितना अच्छा कलर आया, एकदम टपरी वाली जैसी, और खुशबू भी उतनी अच्छी आ रही है मसाला चाय की। तो परफेक्ट कलर, परफेक्ट टेस्ट और एकदम अच्छा मसाला जिसे आप स्टोर करके रख सकते हैं। तो रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे बताइएगा कि आपको ये सीरीज़ कैसी लग रही है और आगे आपको कौन सी चाय की रेसिपी चाहिए, तो मैं ज़रूर बना के आपको दिखाऊंगी। एंड मैं आप लोगों से मिलती हूँ अगली वीडियो में। Till then bye bye, take care. Do not forget to like, share and subscribe. And you guys can also check out my Instagram page, link is in the description box.